हेलो फ्रेंड्स आज अपनों कम्प्यूटर के कुछ अलग क्यूशन के बारे में बात करेंगे सॉल्ट क्यूशन हैं जो अब्जेक्टिव डाइट्स एक्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में आज अपन बात करेंगे ठीक है एभण इसे हैं तो आप अपने KOPY और PAN या फिर रेस्टरや कोई PASE आप साथ ले के बैठें तो शुरू करते हैं कंप्यूटर का अपना पहला Q bones अपना पहल क्यूशन है जिनक किसे कहा जाता है कंप्यूटर का जनग कौन है किसे Г tribun के ते हैं जिसको on क्यों कहते हैं इसके बार में को जो जनक है जिसको October की उपार दी यह जिनका नाम है चार्लस वेज को आप सवाल को नाम नहीं क्यों को आजाता है चार्ल्स वेजनधे ने एंजिन बनाएता जिसके नाम था अनलैटिकल इंजन चार्स वेवेज ने एक इंजिन बर रहा था जिसको नाम था एनलेटिकल इंजन ठीक है इसलिए चार्स वेवेज को फादर ऑफ कंप्यूटर की उपादी दी गई ठीक है क्यूशन नमबर दो है अपना कंप्यूटर द्वारा इंटरनेट पर भेजे जाने वाड़े मैसेज को जो कंप्यूटर के द्वारा इंटरनेट पर भेजे जाते हैं ठीक है उनको अपन बहुते हैं इमेल इमेल किसको कहते हैं वे संदेज जो कंप्यूटर के द्वारा इंटरनेट पर भेजे जाते हैं उनको अपन इमेल बहुते हैं और इमेल का पूरा नाम है वो है इलेक्ट् इंटर्नेट का जनक कोण है। इंटरेट का जनक क्या जाता है। उसके बाद में next question है, एक nibble में कितने bit होते हैं, यह measurement unit है, एक nibble में कितने bit होते हैं, तो याद रखना, one nibble बराबर, one nibble equals to four bit, one nibble equals to four bit, next question है, कि program में जो अशुद्धी होती है, जाकर कोई भी software है, उसमें कोई अशुद्धी है, उसको अपन क्या बोलेंगे, उस अशुद्धी को हम bug के नाम से जानते हैं, bug, किसी भी program में अगर कोई अशुद्धी है, उसको हम bug के नाम से जानते हैं, ठीक है, और उस अशुद्धी को ढ दुन्डने की जो प्रोस्यस होती है ठीक है किसी प्रोग्राम में अगर आप अशुद्धी धून्दते हो ओने यह उसको को बहुत है तो कूए कुप्रोग्राम में अगर अगर आप माउस का अभिसकार जय Ministry को किस ने किया माउस माउस कौनसा जो आप कंप्यूदर में नहीं करिड़ अपके कि द्हमें नियृ धाएग मोसे तो किस ने किया तो झ्यूर्ट ऑश्व जो निभार्टनीप आप्टों के आप app का मन हुआ कि नेभान वे Bak ó डगलस एंजली बर्ट ने, ठीक है, माउस का जो विश्कर कहा था ऴो किया था, डगलस एंजली बर्ट ने, उसी के पाद इसी सेस्टरी में ले ले देते हैं, अपना कीबोर्ट जो था, जो था आपना कीबोर्ड का किस ने किया, कीबोर्ड का विश्कर कहा था, कृSτοfer Latham Schellas क्रिश्टोपर, लयथां, शैलेज, कीवोर्ड का विश्कार किस ने किया था, क्रिश्टोपर, लयथां, शैलेज, सबसे पहला computer कौन सा था, ठीक है, नेस्ट क्यूशन है सबसे पहला computer जो कौन सा था सबसे पहला computer जो अगर पूछा जाएंग ठीक्श कर और तो सबसे पहला electronic computer अगर पूछ ले कि सबसे पहला electronic computer कौन सा था तो वो था E-neiac, E-N-I-A-C, E-neac, ठीक है next question है कि computer में data का अर्थ क्या होता है computer में data, D-A-T-A, ठीक है आपने नाम चुनावा होगा, कि computer में data का अर्थ होता information यानि कि सूचना, ठीक है डाटा का अर्ग होता है information यानि की सूचना next question आता है कि computer में data की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है computer में data की सबसे छोटी इकाई जो हती है वो कौन सी होती है सबसे छोटी इकाई होती है bit सबसे छोटी इकाई होती है computer में bit सबसे बड़ी काई जोती है वह अभी जियोबाइट माली रहा थे ठीक है सबसे बड़ी जो वह जियोबाइट सबसे छोटी बिट थीक है the smallest memory measurement unit is bit and the largest memory measurement unit is जियोबाइट ठीक है next question है AI यहनी कि artificial intelligence artificial intelligence का जनट किसको कहा जाता है AI artificial intelligence आप जानते हो कि artificial intelligence क्या होता है artificial데 मानों के द्वारा निर्मित् और किरतरिम बुद्धी के नाम से जानते हैं जों आपकिल इंट्रीजेशल इंटिजान्सी तो artificial intelligence स्था जिसको करें जाता हो इंका जलता है जोन मेकाथी जौन मेकार्थी नाम लिख देता हूं कि जौन मेकार्थी जॉन मेकार्थी next question है computer science के जनक कौन है the father of computer science computer science के जनक का नाम है Alan Turing next question है control shift और alter computer के keyboard में control shift और alter कौन सी कीज होती है ठीक है computer के keyboard में control shift और alter कौन सी कीज होती है तो computer के keyboard में control, alter और shift वो इनको अगर अपन बोला जाये तो इनको modify boots कि यह आफिर और आपिन की भूलते हैं कि मोडिफाईर विए यहा़ धिर कॉम्टी दालते के चिलेनेशिन को जाना जाता है किसी टेंसन अगर हम यह की पोजिशन का पता करना चाहिए कि आपना मास मास का घूत करंग हम जो कर सठसचर या फिर कर्सव की करेंट पोजिशन का जाने के लिए हम não मी कॉंसी होती कम्प्य prejudices meses कोond होती है जिसका पुरा नाम होता है रेंड़म एक्स Hate और दूसरी होती है ROM, जिसका पुराणा होता है Read Only Memory, ठीक है, कंप्यूटर में दो में मेमोरी होती है, कौन कौन से होती है, पहली दुबारा सुनी भीजिए, पहली होती है, Random Access Memory, RAM और दूसरी होती है, ROM, Read Only Memory, ठीक है, next question है, internet में कौन सी language का यूज किया जाता है, आप जब internet चल यूज किया जाता है, internet में हमेसा Java language का यूज किया जाता है, J-A-B-A, internet में हमेसा Java language का यूज किया जाता, next question है, कंप्यूटर में printer की quality, जान रखना, printer की quality, कौन सी कैसे मापी जाती है, ये question most important है, काफी exam से पुछा भी जा चुका है, ठीक है, कि computer में, sorry, computer का जो printer होता है, printer मे printing की quality होती है, printer की quality होती है, वो कौन सी हिकाई में मापी जाती है, तो printer की quality है, वो dpi dot per inch, ठीक है, मैं आपको लिख के बता देखा हूँ, printer जो होता है, printer आप एसे जानते हो, printer होता क्या है, printer होता है, soft copy को hard copy में convert करने का एक device है, ठीक है, printer ठीक है, printer की quality होती है, जैने की गुन होता, गुड वता सॉफ्ट्वेर को और किस नाम से जाना जाता है सोफ्ट्वेर जोता है सोफ्ट्वेर को और किस नाम से जानते हैं सोफ्ट्वेर को और अपन प्रोग्राम के नाम से जानते हैं सोफ्ट्वेर जोता है सोफ्ट्वेर को प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है ठीक है नेक्स्ट कुछन है, वाइफाई का पूरा नाम क्या है, वाइफाई का पूरा नाम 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 है, 1997 में 1997 में इसका अविश्कार हुआ था उसके बाद में www www का पुरा नाम क्या है? www का पुरा नाम है World Wide Web ठीक है यह एक Open Source Information System है www का पुरा नाम है World Wide Web ठीक है यह है क्या? यह एक Open Source Information System है ठीक है? इसका अविश्कार किस नहीं किया था? इसका अविश्कार किया था Team Burner League नहीं क्या है था? क्या है था ना? Team Burner League www का अविश्कार Team Burner League के दोरा किया गया था? क्या है यह? यह Open Source Information System है ठीक है? उसके बाद CD, CD को और किस नाम से जानते हैं? एक नाम पहले बताया जा चुका है, एक नाम है CD का Compact Disc, यह इसका Full Form है, Compact Disc Compact Disc के लावा और किस नाम से जानते हैं इसको? और अपने जानते है Optical Disc के नाम से Compact Disc के लावा CD को Optical Disc के नाम से भी जाना जाता है और इसका विश्कार किस ने किया था? इसका विश्कार किया था? जैम्स रसेल नहीं CD का जो विश्कार है वो जैम्स रसेल के द्वारा किया गया है ठीक है नेच्ट प्डाक कि विश्कार क्सवगा सबसे पहला 스क प्रयला तो आपका का मैं बताता हूं को बजले विश्कार का सबसे पहला सब्सके पहला सब्सक्राप्थाजा यह आपकर दो आप को सब्सक्राने इसका कुरा नाम अगर पूछ लिए एडवांस्ड रिसेर्ट्ट प्रोजेक्ट एजन्सी नेटवर्क अर्पानेक्ट ठीक एडवांस रिसर्ट्स प्रोजेक्ट एजन्सी नेटवर्क ठीक है यह सबसे पहला कंप्यूटर नेटवर्क है ठीक है next question है किसी भी चलते हुए कंप्यूटर यानि कि कोई भी प्रोग्राम अगर चल रहा है ठीक है अचानक वो चलता चलता बंद हो जाता है यानि कि किसी चलते हुए कंप्यूटर है प्रोग्राम का अचानक चलते हुए बंद हो जाना ठीक है या फिर अचानक बंद हो जाना को प्रिंट करके बाहर निकाला जाता है जब कंप्यूटर से किसी डोक्यूमेंट को प्रिंट करके बाहर निकाला जाता है तो उसे क्या कहते हैं अगर प्रिंट करके बाहर निकाल रहे हैं तो उसको अपन बोलते हैं हाइड कोपी ठीक है उसको अपन बोलते हैं हाइड कोपी next question i C chip किस की बनी हुई होती है i C chip जो होती है वह किस की बनी होती है i C chip बनी होती है वह सिलिकॉन की i C chip is made by silicon next question is www ka backbone यानि की www का backbone किसे का जाता है www अभी आपको बताया है World Wide Web Open Source Information System है उसका backbone क्या है उसका backbone है HTTP यह एक protocol है ठीक है Hypertext Transfer Protocol ठीक है www का backbone क्या है HTTP Hypertext Transfer Protocol ठीक है Next question है Computer का दिमाग किसे कहते है Computer का दिमाग किसे कहा जाता है Computer का दिमाग किसको कहा जाता है Computer का दिमाग कहा जाता है Mind Computer का Mind किसको कहा जाता CPU गो CPU जिसका पुरा नाम बहुता Central Processing Unit Hindi में बोले तो Kentry है Sunsadhan Ikae Kentry है Sunsadhan Ikae ठीक है आज के लिए बस इतना काफी बात के अपने मेरते हैं अगली क्लास में अगली की फिसका के जाए सकती नाश सत्पे अगल्दां झाली के युख रहोग प्रूश